वही करोना पर यूपी के पिलीभीत से बड़ी खबर आ रही है 20 अप्रेल को करोना मुक्त गोशित किये गए पिलीभीत जिले में मद्धिप्रदेश के इंदौर से लोटे एक व्यक्ति में करोना की पुश्टी हुई है और जिसके बाद मरीज का इलाज आप बरेली में चल रहा है बताई जा रहा है कि ये शक्स 23 अप्रेल को इंदौर से पिलीभीत में अपने घर पहुचा था और उसी के बाद ये खबर सामने आई उधर पंजाब पुलिस ने अपने जवानों के साथ साथ करोना के खिलाफ जंग लड़ रहे करोना योधाओं का होसला बढ़ाने के लिए मैं भी हरजीत नाम के एक मुहिम शुरू की है PGI चन्डिगर में भरती SI हरजीत सिंग को पंजाब पुलिस सोमवार को अनूठा सम्मान दे रही है पंजाब के DGP दिनकर गुपता समेत 80,000 पुलिस कर्मियों के नेम प्लेट को सोमवार को SI हरजीत सिंग का नाम है सभी पुलिस कर्मिय अपने नेम प्लेट पर हरजीत सिंग के नाम की चट लगा कर ड्यूटी कर रहे है इसके साथ ही मैं भी हरजीत सिंग का नारा भी लगा रहे हैं हरजीत सिंग 12 प्रेल को पट्याला की सबजी मंडी में बदमाशों के हमले में बुरी तरह से जखमी हुए थे आपको यहाँ यह भी याद होगा कि इसी महीने को 12 तारिख को पटियाला की सबजी मंडी में आये कार्ट सवार बदमाशों और पुलिस के भी जड़प हो गई थी बदमाशों ने गाड़ी में बैठ कर फरार होने की भी कोशिश की सड़क पर लगे बैरिकेट को तेज रफ्तार गाड़ी से उड़ाने की कोशिश की पुलिस ने जैसे ही उन्हें गारी से बाहा निकालने की कोशिश की तो कारसवार बदमाशों ने पुलिस पर हमला कर दिया था और उसी हमले में एसाई अर्जी सिंग जो है वो दरसल उनकी कलाई कटकर अलग हो गई थी पुलिस महकमे ने अब इस जाबाज सिपाही के जजबे को सलाम करते हुए उनको पदुनृत्ति देकर एसाई बना दिया शो अफ सॉलिडेरिटी के लिए हमने एक प्रयास है हमारा कि हम सब लोग एक कथे मिलके एक युनाइटेड की इंडिया जो स्टैंड्स वान अगेंस्ट इस अटैक्स गवर्मेंट अफ इंडिया ने भी एक ओंडिनस जारी किया है इन अटैक्स को रोकने के लिए जो डॉक प्रयास है इससे कि लोगों को जागरूप करने का और उनको अवेर करने का और इन अटैक्स को उनका रोकने का और एक मैसेज भेजने का एक स्ट्रॉंग मैसेज भेजने का कि इस अटैक्स आर इंटॉलरबल दे कैनाट पी टॉलरेटेड गुजराट डीजीपी ने के समर्पन का प्रतीक है विपरीत परिस्थितियों में कर्तव्य और शांती के लिए उनके निश्था पुलिसिंग की सर्वेश परंपराओं को तरशाती है गुजराट पुलिस उनके स्रीग्र स्वस्थ होने की काम ना करती है बुंबई के बांदरा अलाके में एशियन हार्ट अस्पताल में 31 स्वस्थ कर्मी करोना पॉजिटिव पाए गए 31 कर्मचारियों में 8 नर्स जबकि 23 वाट बॉर और कैंटीन में काम करने वाले कर्मचारी और लॉंट्री में काम करने वाले लोग शामिल है